दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Margdarshan ForCivilServices में। मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज Margdarshan ForCivilServices में हम शुरू कर रहे हैं महत्वपूर्ण राजनीतिक शब्दावली। आज प्रस्तुत है इसका पहला भाग। यह श्रृंखला राजनीति विज्ञान के विद्यार्थियों के साथ-साथ अन्य महत्वपूर्ण प्रतियोगी परीक्षाओं के शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन के लिए महत्वपूर्ण है। इसके साथ-साथ यह सामान्य जानकारी तथा इंटरव्यू के लिए भी बहुत ही उपयोगी है। इसमें उन सभी टर्मिनोलॉजी को समाहित किया गया है जो परीक्षाओं की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसके अन्य भाग जो हैं हम धीरे-धीरे आगे भी प्रस्तुत करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज महत्वपूर्ण राजनीतिक शब्दावली का भाग एक। परंपरागत राजनीतिक सिद्धांत। परंपरागत राजनीतिक सिद्धांत क्या है? तो परंपरागत राजनीतिक सिद्धांत मूल्य सापेक्ष, मूल्य आधारित तथा आदर्शी यानी कि नॉर्मेटिव एवं कल्पना पर आधारित है, जिसकी जड़ें इतिहास एवं दर्शन में हैं। यह आदर्शात्मक अर्थात क्या होना चाहिए तथा राज्य एवं संस्थाओं का स्वरूप कैसा होना चाहिए, इस बात का अध्ययन करता है। दूसरा है आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत क्या है? आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत आनुभविक पद्धति पर आधारित है, जो तथ्यों के संकलन पर बल देता है। इसके निष्कर्ष पर्यवेक्षण, उद्भव व तर्कों पर आधारित होते हैं। यह राजनीति को विज्ञान बनाना चाहता है, यानी कि जो आधुनिक राजनीतिक सिद्धांत है वह आनुभविक पद्धति पर आधारित है, तथ्यों के संकलन पर बल देता है और इसके निष्कर्ष पर्यवेक्षण, अनुभव और तर्कों पर आधारित होते हैं। राजनीतिक सिद्धांत का पतन, एक टर्मिनोलॉजी आती है, राजनीतिक सिद्धांत का पतन क्या है? इतिहासवाद, मूल्य सापेक्षतावाद, सिद्धांत व विज्ञान में भ्रम, अतितथ्यवाद, प्रत्यक्षवाद तथा विचारधारात्मक प्रकारांतरणवाद के कारण सिद्धांत निर्माण पिछले 150 वर्षों तक बाधित रहा। इसे राजनीतिक सिद्धांत के पतन की संज्ञा दी जाती है। ईस्टन, कोबन, जर्मिनो आदि इसके प्रमुख समर्थक हैं, यानी कि ईस्टन, कोबन और जर्मिनो राजनीतिक सिद्धांत के पतन सिद्धांत के प्रमुख समर्थक हैं। अगला है राजनीतिक सिद्धांत का पुनरुत्थान। राजनीतिक सिद्धांत का पुनरुत्थान क्या है? 1970 के दशक में राजनीतिक सिद्धांत का पुनरोदय हुआ तथा अनेक नए सिद्धांतों का सृजन हुआ। इसकी निरंतरता के प्रतिनिधि विचारक Leo Strauss, Michael Oakeshott, Hannah Arendt, Berlin तथा एरिक बियोग्लिन आदि हैं। उदारवाद क्या है? हम सब अधिकतर उदारवाद, नव उदारवाद, मार्क्सवाद इत्यादि शब्दावलियों को सुनते आते हैं, लेकिन इसकी एक स्पष्ट परिभाषा तथा स्पष्ट व्याख्या, इसका स्पष्ट अर्थ जानना जरूरी है। तो उदारवाद क्या है? उदारवाद की परिभाषा आप इस प्रकार से दे सकते हैं। वह सिद्धांत जिसके अंतर्गत व्यक्ति को विवेकशील कर्ता मानते हुए उसकी स्वतंत्रता पर विशेष बल दिया जाता है।
यह सिद्धांत नैतिक जीवन में व्यक्तिवाद तथा आर्थिक क्षेत्र में अहस्तक्षेप की नीति का समर्थन करता है। इसी प्रकार से नकारात्मक उदारवाद क्या है? नकारात्मक उदारवाद व्यक्ति के विवेक तथा स्वतंत्रता में आस्था रखते हुए अहस्तक्षेप की नीति का समर्थन करता है। राज्य तथा सरकार को आवश्यक बुराई मानता है यह सिद्धांत और कहता है कि जो सरकार सबसे कम शासन करे वही सर्वोत्तम होता है। इसी प्रकार से सकारात्मक उदारवाद की परिभाषा क्या है? तो सकारात्मक उदारवाद यह सिद्धांत राज्य को आवश्यक बुराई न मानकर नैतिक तथा कल्याणकारी संस्था मानता है। इसके द्वारा व्यक्ति की स्वतंत्रता तथा उसके व्यक्तित्व का विकास संभव है। इसे कल्याणकारी उदारवाद कहते हैं। यानी कि सकारात्मक उदारवाद राज्य को एक आवश्यक बुराई नहीं मानता है, बल्कि नैतिक तथा कल्याणकारी संस्था मानता है और इसके अनुसार यह व्यक्ति की स्वतंत्रता तथा उसके व्यक्तित्व के विकास जो है वो राज्य के अंतर्गत ही संभव है। इसे कल्याणकारी उदारवाद भी कहा जाता है। एक टर्मिनोलॉजी आता है नव उदारवाद, नियो लिबरलिज्म। वह सिद्धांत जो समकालीन विश्व में अहस्तक्षेप की नीति को पुनः लागू करने की तथा राज्य के फैले कार्य क्षेत्र को पुनः समेटने की बात करता है, यानी कि rolling back to the state. कल्याणकारी राज्य को यह सिद्धांत आर्थिक विकास में बाधक मानता है। आर्थिक नियतिवाद क्या है? आर्थिक नियतिवाद मार्क्सवाद के अंतर्गत जो शब्द आता है आर्थिक नियतिवाद का, किसी समाज में व्यक्तियों का व्यवहार तथा सामाजिक आर्थिक राजनीतिक संस्थाओं का स्वरूप आर्थिक प्रणाली में परिवर्तन का परिणाम है। आर्थिक नियतिवाद यह मानता है कि किसी समाज में व्यक्तियों का व्यवहार तथा सामाजिक आर्थिक राजनीतिक संस्थाओं का स्वरूप आर्थिक प्रणाली में परिवर्तन का परिणाम है। मानवीय क्रियाएं धर्म या नैतिकता से नहीं बल्कि आर्थिक तत्वों से प्रभावित होती हैं। मार्क्सवाद के अंतर्गत एक शब्दावली और आती है, बुर्जुआ वर्ग। बुर्जुआ वर्ग क्या है? मार्क्सवाद के अंतर्गत पूंजीपत वर्ग का पर्याय है बुर्जुआ वर्ग। पूंजीवाद के अंतर्गत यह वर्ग उत्पादन के साधनों पर अपना स्वामित्व व नियंत्रण रखता है तथा निजी लाभ के लिए विशाल श्रमिक वर्ग का शोषण करता है। सर्वहारा क्या है? सर्वहारा की परिभाषा ये जान लेते हैं। पूंजीवाद के अंतर्गत औद्योगिक श्रमिकों का विशाल वर्ग जिसके पास अपनी कोई निजी संपत्ति नहीं होती है तथा वह अपने श्रम को बेचकर जीवन निर्वाह करने को विवश होता है। समाजवाद, अगर जो कोई आपसे समाजवाद की परिभाषा पूछ रहा है तो आप सीधे सीधे शब्दों में समाजवाद की परिभाषा इस प्रकार दे, दे सकते हैं कि वह आर्थिक व राजनीतिक सिद्धांत जिसके अनुसार उत्पादन, विनिमय और वितरण के प्रमुख साधनों पर सार्वजनिक स्वामित्व और नियंत्रण होना चाहिए तथा समाज का कल्याण उस व्यवस्था का मूल उद्देश्य होना चाहिए। ऐसी व्यवस्था जिसमें आर्थिक व राजनीतिक जो साधन है उत्पादन, विनिमय और वितरण के साधनों पर, उस पर सार्वजनिक स्वामित्व हो तथा समाज के कल्याण का उद्देश्य उस व्यवस्था का हो, उसे समाजवाद कहते हैं। पूंजीवाद क्या है? पूंजीवाद ऐसी आर्थिक व राजनैतिक प्रणाली जिसमें उत्पादन, विनिमय तथा वितरण के साधनों पर निजी स्वामित्व हो तथा इसका प्रयोग निजी लाभ के लिए किया जाए। जहां समाज में समाज के हित के लिए इन साधनों का प्रयोग किया जाता है, वही पूंजीवाद में उत्पादन, विनिमय तथा वितरण के साधनों पर निजी स्वामित्व तथा इसका प्रयोग भी निजी लाभ के लिए किया जाता है। द्वंद्वात्मक भौतिकवाद। द्वंद्वात्मक भौतिकवाद क्या है? मार्क्सवाद का दार्शनिक आधार है द्वंद्वात्मक भौतिकवाद। उसके अनुसार भौतिक पदार्थ ही सृष्टि का आधार है। सामाजिक जीवन के विकास हेतु तो उत्तरदायी कारक भौतिक परिस्थितियां हैं तथा परस्पर विरोधी तत्वों के टकराव से ही समाज का विकास होता है। मार्क्सवाद का दार्शनिक आधार है द्वंद्वात्मक भौतिकवाद और वह कहता है कि परस्पर विरोधी तत्वों के टकराव से ही समाज का विकास होता है। एक शब्दावली आती है वर्ग संघर्ष। प्रारंभ से ही समाज में उत्पादन तथा वितरण पर आधारित दो वर्ग रहे हैं। पहला उत्पादक वर्ग है और दूसरा श्रमिक या श्रमजीवी वर्ग। दोनों वर्गों में परस्पर विरोधी हितों के कारण संघर्ष होता रहता है। इसी को वर्ग संघर्ष की संज्ञा दी जाती है। वर्ग चेतना क्या है? पूंजीवाद के अंतर्गत बुर्जुआ वर्ग द्वारा सर्वहारा वर्ग के अत्यधिक शोषण के कारण श्रमिकों में वर्ग चेतना की उत्पत्ति होती है, जो उनको पूंजीवाद के विरुद्ध संगठित प्रतिरोध करने हेतु प्रेरित करती है। इसी को वर्ग चेतना कहते हैं। पूंजीवाद के अंतर्गत जब पूंजीपति वर्ग द्वारा श्रमिक वर्ग का अत्यधिक शोषण हो जाता है तो श्रमिकों में अपने शोषण के खिलाफ एक वर्ग चेतना उत्पन्न होती है, जो उनको पूंजीवाद के विरुद्ध संगठित प्रतिरोध करने के लिए प्रेरित करती है। यही वर्ग चेतना कहा जाता है। अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत क्या है? अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत, थ्योरी ऑफ सरप्लस वैल्यू, मूल्य के श्रम सिद्धांत पर आधारित धारणा। मार्क्स के अनुसार अतिरिक्त मूल्य उन दो मूल्यों का अंतर है जो एक श्रमिक पैदा करता है और वह जिसे वास्तव में प्राप्त करता है। जो एक्स्ट्रा अतिरिक्त मूल्य है वह पूंजीपति हड़प लेता है, उसमें से वह श्रमिक को कोई हिस्सा नहीं देता है। अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत मूल्य के श्रम सिद्धांत पर आधारित है। मार्क्स कहता है कि अतिरिक्त मूल्य उन दो मूल्यों का अंतर है जो एक श्रमिक पैदा करता है तथा जिसे वह वास्तव में प्राप्त करता है। राज्य की उत्पत्ति पर मार्क्स के क्या विचार हैं? प्लेटो, अरस्तु आदि ने, जो प्लेटो अरस्तु से भिन्न मार्क्स राज्य को एक वर्गीय संस्था मानता है। जहां प्लेटो और अरस्तु राज्य को प्राकृतिक और स्वाभाविक संस्था मानते हैं, वहीं पे मार्क्स राज्य को एक वर्गीय संस्था मानता है। अल्पसंख्यक स्वामी वर्ग अपने हितों की रक्षा के लिए सेना, पुलिस तथा अन्य संस्थाएं बनाता है। राज्य का निर्माण एक वर्ग द्वारा दूसरे वर्ग पर आधिपत्य व नियंत्रण के लिए किया गया है।
राज्य पर मार्क्स के क्या विचार हैं? मार्क्स के अनुसार राज्य एक ऐसी वर्गीय संस्था है जिसका उद्देश्य शोषक वर्ग के हितों की रक्षा करना तथा उसे शोषित या पतित वर्ग के अधिकाधिक शोषण की ओर प्रवृत्ति करना है। मार्क्स का मानना है कि राज्य शोषण का एक यंत्र है। यह जो यंत्र है पूंजीपति वर्ग द्वारा श्रमिक वर्ग के शोषण का यंत्र है। धर्म पर मार्क्स के क्या विचार हैं? इंपॉर्टेंट है, बहुत बार ये आपसे सामान्य में ही पूछा जा सकता है, सामान्य जानकारी के लिए कि मार्क्स का जो मार्क्सवाद है उसका धर्म पर क्या विचार है। मार्क्स के अनुसार धर्म मनुष्य को भाग्यवादी बना देता है, जिससे उसकी सोच विकृत तथा प्रवृत्ति अंधविश्वासी हो जाती है। धर्म जनता की अफीम है, जिसे खाकर जनता पतन के गर्त में चली जाती है। धर्म पर मार्क्स के स्पष्ट विचार हैं कि धर्म मनुष्य को भाग्यवादी बना देता है और धर्म जनता की अफीम है, जिसे खाकर जनता पतन के गर्त में चली जाती है। साम्यवाद, अब आइए देखते हैं साम्यवाद क्या है। ऐसी सामाजिक व्यवस्था जिसमें निजी संपत्ति, वर्ग विभेद, यहाँ तक कि राज्य का भी लोप हो जाएगा। ऐसी सामाजिक व्यवस्था जिसमें निजी संपत्ति, वर्ग विभेद, यहाँ तक कि राज्य का भी लोप हो जाएगा, यानी कि वर्ग विहीन और राज्य विहीन समाज साम्यवाद है। यहाँ पे उत्पादन पर सार्वजनिक स्वामित्व तथा इस सिद्धांत पे यह व्यवस्था होगी कि प्रत्येक अपनी क्षमता के अनुसार कार्य करेगा तथा अपनी आवश्यकता अनुसार प्राप्त करेगा। अगला है सामाजिक न्याय की अवधारणा क्या है, यानी कि सामाजिक न्याय की परिभाषा आपसे पूछी जाए या सामान्य रूप में ऐसे पूछा जाए कि सोशल जस्टिस क्या है, तो आप यह बताएंगे कि ऐसी सामाजिक व्यवस्था जिसमें बिना किसी भेदभाव के हर व्यक्ति को समान अवसर व सुविधाएं प्राप्त हों, धन एवं विशेषाधिकार से उत्पन्न असमानता दूर किया जाए तथा जाति, धर्म, लिंग के आधार पर लोगों से कोई विभेद न किया जाए, उस व्यवस्था को सामाजिक न्याय की व्यवस्था कहा जाएगा। विचारधारा, आइडियोलॉजी की संकल्पना क्या है? उन युक्तियों और मान्यताओं का समुच्चय जिसके आधार पर किसी वर्तमान या अभिष्ट राजनीतिक व्यवस्था को उचित ठहराने का प्रयत्न किया जाता है, उसे विचारधारा कहते हैं। विचारधारा विश्वास का विषय है तथा प्रत्यक्ष कार्रवाई पर बल देता है। ट्रेसी, ट्रेसी विचारक हैं। ट्रेसी की विचारधारा की परिभाषा क्या है? फ्रांसीसी विचारक ट्रेसी ने सर्वप्रथम विचारधारा शब्द का प्रयोग किया था। विचारों के विज्ञान के अर्थ में ट्रेसी ने विचारधारा का प्रयोग किया था। उनके अनुसार हमारे विचार अनुभवमूलक ज्ञान पर आधारित हैं, अलौकिक घटनाएं सही विचारों का निर्धारण नहीं करती हैं। ट्रेसी का मानना है कि हमारे विचार जो हैं वो अनुभवमूलक ज्ञान पर आधारित होते हैं, अलौकिक घटनाएं सही विचारों का निर्धारण नहीं करती हैं।
एक शब्दावली आता है विचारधारा का अंत, एंड ऑफ आइडियोलॉजी क्या है? अमेरिकी समाज वैज्ञानिक डेनियल बेल द्वारा प्रतिपादित सिद्धांत, जिसमें उन्होंने तर्क दिया कि औद्योगिक विकास की उन्नत अवस्था में किसी देश के सामाजिक आर्थिक संगठन का स्वरूप विचारधारा से नहीं बल्कि औद्योगिक विकास के स्तर से निर्धारित होता है। इसे ही डेनियल बेल ने विचारधारा के अंत की संज्ञा दी कि एक निश्चित समय बाद यानी कि औद्योगिक विकास की अवस्था में किसी भी देश के सामाजिक आर्थिक संगठन का स्वरूप विचारधारा से नहीं बल्कि औद्योगिक विकास के स्तर से निर्धारित होता है। लेनिन मार्क्सवादी विचारक हैं। लेनिन की दल संबंधी अवधारणा क्या है? लेनिन के अनुसार क्रांति में सफलता प्राप्त करने के लिए साम्यवादी दल का लौह संगठन आवश्यक है। यह क्रांति हेतु समर्पित लोगों का संगठन है जिसका उद्देश्य मजदूर वर्ग में राजनीतिक चेतना भरकर क्रांति हेतु तैयार करना है। साम्राज्यवादी पूंजीवाद क्या है? इंपीरियलिज्म, इंपीरियल, इंपीरियल कैपिटलिज्म क्या है? लेनिन के अनुसार साम्राज्यवाद पूंजीवाद का एक रूप और उसकी अंतिम अवस्था है जिसका अंत होते ही समाजवाद आएगा। लेनिन मानते हैं कि साम्राज्यवाद पूंजीवाद का एक रूप और उसकी अंतिम अवस्था है जिसका अंत होते ही समाजवाद आएगा। पूंजी के कुछ हाथों में केंद्रित होने तथा साम्राज्यवाद के विरोध से युद्ध होंगे तथा पूंजीवाद का अंत होगा। लोकतांत्रिक केंद्रीवाद क्या है? डेमोक्रेटिक सेंट्रलिज्म क्या है? लेनिन द्वारा प्रतिपादित सिद्धांत जिसमें दल या शासन के निचले अंग अपने ऊंचे अंगों का निर्धारण करेंगे तथा ऊपरी अंग जनसाधारण के प्रति उत्तरदायी होंगे और निचले अंग अपने ऊपर के अंगों के निर्णयों का पालन करने को बाध्य करेंगे, इसे ही लोकतांत्रिक केंद्रीवाद कहा जाता है। माओ की निरंतर क्रांति का सिद्धांत क्या है? समाजवादी क्रांति के पश्चात आर्थिक क्षेत्र में समाजवाद की स्थापना के बाद भी लोगों के मन में पूंजीवादी संस्कार बने रहते हैं। उन्हें मिटाने के लिए निरंतर क्रियाशील रहना पड़ेगा, तभी क्रांति सफल होगी। यानी कि माओ की निरंतर क्रांति का सिद्धांत ये है कि समाजवादी क्रांति की स्थापना के पश्चात भी जो पूंजीवादी संस्कार हैं उन्हें मिटाने के लिए निरंतर क्रांति की आवश्यकता होती है, जिसे निरंतर क्रांति का सिद्धांत कहते हैं। छापामार युद्ध या गुरिल्ला युद्ध किसे कहा जाता है? वह कार्रवाई जिसमें छोटे-छोटे गिरोह जगह-जगह छिपकर आक्रमणकारी या सत्तारूढ़ सरकार के विरुद्ध अनियमित रूप से हमला करते हैं, इन्हें स्थानीय लोगों का नैतिक समर्थन प्राप्त होता है। छापामार युद्ध वह कार्रवाई है जिसमें छोटे-छोटे गिरोह जगह-जगह छिपकर आक्रमणकारी या सत्तारूढ़ सरकार के विरुद्ध अनियमित रूप से हमला करते हैं तथा सरकार की नीतियों के खिलाफ प्रदर्शन या विरोध करने का उनका यह तरीका छापामार युद्ध के रूप में जाना जाता है।
सांस्कृतिक क्रांति क्या है, कल्चरल रिवॉल्यूशन क्या है? 1970 के दशक में माओ सेतुंग द्वारा छेड़ा गया अभियान है सांस्कृतिक क्रांति। 1970 के दशक में माओ या माओ सेतुंग द्वारा छेड़ा गया अभियान, जिसके द्वारा उसने अपने विरोधियों का दमन करके नौकरशाही तथा दल व्यवस्था में क्रांतिकारी परिवर्तन करके एक नई व्यवस्था स्थापित करने का प्रयत्न किया, इसे ही सांस्कृतिक क्रांति का सिद्धांत कहते हैं। सांस्कृतिक क्रांति माओ की देन है। तो दोस्तों, ये था जो राजनीतिक शब्दावली का, महत्वपूर्ण राजनीतिक शब्दावली का पार्ट वन। यह, यह इसकी श्रृंखला हम अभी चार पांच पार्ट और इसमें देखेंगे, जिसमें लोक प्रशासन से संबंधित शब्दावली जैसे नौकरशाही क्या है, पदोन्नति क्या है, या संगठन क्या है, संगठन के रूप कौन-कौन से हैं, संगठन का स्वरूप कैसा होना चाहिए। इसके अलावा अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में शीत युद्ध क्या है, उपनिवेशवाद क्या है, इस पे चर्चा करेंगे। और जो भारतीय राजनीतिक व्यवस्था है उसमें संवैधानिक शब्दावलियाँ, जीरो आवर, क्वेश्चन आवर और अविश्वास प्रस्ताव, ये सब क्या हैं, इस पे भी चर्चा करेंगे। वो चर्चा हम महत्वपूर्ण राजनीतिक शब्दावली जो श्रृंखला है उसके अगले भागों में करेंगे। इसका पीडीएफ प्राप्त करने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पर क्लिक करके इसका पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं, उसका प्रिंट लेकर आप पढ़ाई कर सकते हैं। और अगर जो आप किसी अन्य महत्वपूर्ण विषय पे वीडियो चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।